नमस्कार दोस्तों, pujashakti channel में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है जो संयोग बन रहे हैं सर्व पितृ अमावस्या पर, जो अधिकतर बनते हैं गज छाया योग, लेकिन इस बार जो है वो योग नहीं बन रहा है। परंतु यहाँ पर ये बात समझनी ज़रूरी होगी क्योंकि अमावस्या का दिन है, शनिवार का दिन है और सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या शनिवार के संयोग पर पड़ रही है, तो बहुत ही शुभ है। अश्विन मास की जो अमावस्या तिथि को महत्वपूर्ण माना जाता है, इसकी सबसे बड़ी वजह होती है पितृ पक्ष में इस अमावस्या का होना। इस साल पितृ मोक्ष अमावस्या जो है 28 सितंबर को है। इस बार ये जो योग है 20 साल बाद बना है। सर्वपितृ मोक्ष अमावस्या शनिवार के दिन होने से इसके जो लाभ हैं वो दुगने हो जाएंगे। श्राद्ध कर्म करना इस दिन बहुत फलदायी हो जाएगा। खास बात यह है कि पितृ पक्ष में शनिवार के दिन अमावस्या का योग बहुत ही सौभाग्यशाली माना जाता है और ऐसा माना जाता है इस दिन किया गया छोटा से छोटा कर्म या कोई भी पूजा पाठ जो होती है उसका दुगना फल या जो उसका मोक्ष होता है, उसका योग का जो फल होता है वो बढ़ जाता है। इससे पहले ये जो योग था 1999 में आया था और अब ये जो सिर सर्व पितृ अमावस्या शनिवार का दिन है इस समय पर आ रहा है। इसके बाद इसका जो अगला संयोग होगा वो 4 साल बाद फिर बनेगा, यानी कि हम 2023 का जो समय रहेगा ये संयोग उस समय पर फिर से देखा जाएगा, क्योंकि ग्रहों के हिसाब से संयोग जो है हमेशा चेंज होते रहते हैं, पूजा का समय भी चेंज होता रहता है। तो इस साल का जो ये संयोग है 2019 का बहुत ही शुभ लेकर आ रहा है। खास तौर पर अगर आपको पितृदोष की समस्या है, अगर शनि की ढैया या साढ़े साती परेशानी चल रही है, राहु के भी अगर दुष्प्रभाव आपके जीवन में देखने को मिल रहे हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि अगर आपको संतान प्राप्ति नहीं हो रही है तो ये जो दिन है आपके पितरों को खुश करने का बहुत ही शुभ दिन है, क्योंकि ये जो संयोग है 4 साल बाद बनेगा। वैसे संयोग जो बनते हैं वो गज छाया योग बनते हैं, परंतु उस संयोग में जो है इतना लाभ नहीं मिलता है, उसमें भी लाभ मिलता है, उसके अपने महत्वपूर्ण जो कार्य होते हैं वो होते हैं, परंतु सौभाग्यशाली अगर दिन माना जाए तो इस बार 2019 का ये जो योग है बन रहा है, तो इसका लाभ जो है आप सभी को लेना चाहिए। गच्छ छाया जो योग होता है वो श्राद्ध करने पर उसका विशेष महत्व बताया जाता है। इस शुभ योग में किया गया श्राद्ध, तर्पण और दान का जो है अक्षय फल मिलता है। इस इस शुभ योग में श्राद्ध करने से कर्ज से मुक्ति मिलती है, घर में समृद्धि शांति मिलती है। परंतु इस बार जो पितृ पक्ष का योग है वो इस बार गच्छ छाया योग नहीं लेकर आया। पिछले साल ये योग बना था जो दुर्लभ योग तिथि में बना था और उस समय पर हमने जो है आपको किस समय पर पूजा करनी है वो भी बनाया था।
इस समय पर जो पितृपक्ष बन रहा है या इस समय पर जो श्राद्ध का सौभाग्यशाली दिन बन रहा है, इस समय पर पूजा पाठ कर कर आप जो है अपने पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है, हमारे शास्त्रों में भी ऐसा ज्ञान दिया गया है कि पितृपक्ष के 16 दिनों के दौरान पितृ जो है इस धरती पर आते हैं और अपने सभी बच्चों को आशीर्वाद देते हैं। अमावस्या का दिन जो होता है उनकी विदाई का दिन माना जाता है। इस दिन धरती पर आए सभी पितृ जो हैं विधिवत विदाई दी जाती है और उनकी शांति के उपाय किए जाते हैं। यह तिथि इसलिए भी अहम मानी जाती है क्योंकि इस दिन किसी भी परिजन की मृत्यु तिथि पता ना होने पर भी उनकी शांति के लिए श्राद्ध आप जो है बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इस अमावस्या को श्राद्ध करने से ऐसा माना जाता है पितरों के नाम की अगर आप सिर्फ धूप भी दे देते हैं तो उनको मानसिक व शारीरिक तौर पर जो कष्ट हुए हैं उनके जीवन में और अब जो मोक्ष प्राप्ति में भी जो अड़चनें आ रही हैं वो पूर्णता नष्ट होती हैं, उन्हें संपूर्णता प्राप्त होती है, संतुष्टि प्राप्त होती है और उन्हें शांति प्राप्त होती है। अगर उन्हें शांति प्राप्त होगी तो आपके घर में जो है पितरों का साया सदैव बना रहेगा। पितृ अगर आपके खुश रहेंगे तो आपको जो है सुख शांति देखने को मिलेगी, संतान सुख की प्राप्ति होगी और संतान सुख की प्राप्ति में पुत्र पौत्र की प्राप्ति होती है, तो जिससे आपकी संतान परंपरा जो है आगे विधिवत बढ़ती रहती है, यानी जो संतान परंपरा है हमारे कुटुंब में सदैव बनी रहती है। इस बार जो है इसका आपको पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। इस बार अगर आप श्राद्ध करना भूल चुके हैं, यानी आपने श्राद्ध नहीं किया है किन्हीं भी वजहों से, बहुत सारी वजहें होती हैं, तो आपके लिए केवल ये अमावस्या का दिन जो है बहुत ही अच्छा जो संयोग है वो लेकर आ रहा है। अगर पितृपक्ष में हम किसी का श्राद्ध नहीं करते हैं और केवल अमावस्या पर श्राद्ध करते हैं, इस दिन कुटुंब के सभी ज्ञात अज्ञात पितरों के लिए श्राद्ध कर्म करने की परंपरा तो सभी जानते हैं। अमावस्या पर पितरों के लिए पके हुए चावल, काले तिल मिलाकर पिंड बनाए जाते हैं। उन्हें शरीर का प्रतीक माना जाता है। श्राद्ध कर्म करने के बाद इन पिंडों को जो है आप नदी में प्रवाहित कर सकते हैं। पितरों के नाम का धूप ध्यान करना बहुत ज़रूरी होता है। और आप घर पर कैसे पूजा करेंगे? गोबर के जो कंडे होते हैं, गाय के गोबर के कंडे आप ले लीजिए या उपले जिन्हें कहते हैं, उन्हें जलाकर उसके ऊपर गुड़ और घी से धूप हमें ज़रूर देनी चाहिए। अगर गोबर के कंडे नहीं हैं तो आम, आप जो है आम की लकड़ी का प्रयोग कर सकते हैं, उसको घी की सहायता और कपूर की सहायता से जलाकर उसके बाद आपने जो शुद्धता से भोजन बनाया है, मैं यहाँ पर कहूँगी कि अगर आपको पता है आपके जो पितृ थे या आपके जो दादा दादी नाना नानी थे जो स्वर्ग को सिधार चुके हैं, उनका अगर आपको कोई प्रिय व्यंजन पता हो या आपको पता हो कि जो बहुत ज़्यादा उन्हें प्रिय होता था, इस समय पर कृपया उसका भोग भी उनके नाम पर ज़रूर लगाएं। इसके अलावा अगर आपके घर के आसपास कोई पवित्र नदी हो तो वहाँ पर जाके स्नान ज़रूर करें। अगर नदी नहीं होती है तो इस दिन घर, पूरे घर में गंगा जल भी ज़रूर छिड़कना चाहिए। विशेष तौर पर छोटे बच्चों पर भी जो है गंगा जल का छिड़काव हमें करना चाहिए। इस तिथि पर जो है बहुत से दान का या ज़रूरतमंद लोगों को अगर आप जितना धन दे सकते हैं धन, या जो सर्दी के कपड़े होते हैं जिन्हें हम कंबल कहते हैं, उसका दान बहुत शुभ माना जाता है। अनाज का दान बहुत शुभ माना जाता है इस दिन अपने पितरों के लिए, क्योंकि शनि का भी जो है इस दिन प्रभाव देखने को मिलेगा। तो आप इस दिन जो है पितरों के नाम से कोई पौधा ज़रूर लगाएं, क्योंकि शनि भगवान जो है हरियाली से बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो उनके नाम का, अपने कुटुंब के नाम का, या आप चाहते हैं संतान परंपरा सदैव बनी रहे, पितरों को जो है सदैव मोक्ष प्राप्ति होती रहे, आपके ही किए हुए कर्म जो है आने वाली पीढ़ियों को भी प्राप्त होते हैं। अगर आपने मोक्ष प्राप्त कर लिया तो आने वाले समय में उन्हें जो है पितृदोष की समस्या नहीं देखनी पड़ेगी। तो उनके नाम का जो है इस समय पर पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। हमें गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करना चाहिए। घर में जो है भागवत गीता ज़रूर सुननी चाहिए। आप इसे जो है सीडी कैसेट पे भी चला सकते हैं। इस दिन विष्णु जी की पूजा का विशेष महत्व बताया गया है। विष्णु सहस्त्र नाम का जाप जो है इस दिन करना बहुत शुभ होता है। जाप नहीं कर सकते हैं तो पाठ सुनना भी उतना ही फलदायी माना जाता है। और इस दिन अगर आपके घर के आसपास कोई पीपल का वृक्ष हो तो, क्योंकि पीपल की पूजा से आपको जो है मोक्ष की प्राप्ति होती है, पितृदोष की समस्या का समाधान होता है। अगर आपको जीवन में नौकरी या संतान में भी प्रॉब्लम आ रही है, लक्ष्मी कर्ज में भी प्रॉब्लम आ रही है, जैसे लक्ष्मी स्थायी नहीं निवास करती हैं घर पर और आपके जीवन में आपको जो है कर्ज बहुत देखना पड़ता है, तो इस दिन क्योंकि शनिवार अमावस्या का योग है तो इस दिन जो है आपको पीपल की पूजा ज़रूर करनी चाहिए, जल अवश्य चढ़ाना चाहिए, सात परिक्रमा ज़रूर करनी चाहिए, सात ही परिक्रमा करें, गिनती से करें। और इस दिन जो है अपने पितरों के नाम का तेल का दीपक मिट्टी के दिए में जलाना बहुत शुभ रहेगा। तेल का दीपक ही जलाएं। इस दिन जो है पीपल के वृक्ष के नीचे घी का दीपक नहीं जलेगा। इस दिन जो है आप सरसों के तेल का दीपक जला सकते हैं, तिल के तेल का दीपक जला सकते हैं। और अगर जीवन में उन्नति प्रगति चाहते हैं तो सूरजमुखी के तेल का दीपक जलाना इस दिन आपको जो है बहुत ही शुभ और लाभकारी होगा। भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।